दोस्तों, IPL 2020 में रविवार को चेन्नई सुपर किंग और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच बेहद सनसनीखेज मैच खेला गया। इस मैच में फॉफ डुप्लेसिस और शेन वॉटसन के बीच हुई रिकॉर्ड साझेदारी के दम पर csk ने पंजाब को 10 विकेट से करारी शिकस्त दी। इसी के साथ csk ने लगातार 3 मैचों में हार के सिलसिले को तोड़ा, तो वहीं पंजाब की टीम की यह लगातार तीसरी और 5 मैचों में चौथी हार है। तो चेन्नई की टीम ने 5 मैचों में दूसरी जीत दर्ज की और इसी के साथ IPL अंक तालिका में csk छठे और पंजाब 8वें नंबर पर पहुंच गई है। दोस्तों, चेन्नई ने 179 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए डुप्लेसिस और वॉटसन के बीच पहले विकेट की 181 रन की अटूट साझेदारी की बदौलत 17.4 ओवर में बिना विकेट खोए 181 रन बनाकर जीत दर्ज की। डुप्लेसिस जहां नाबाद 87 रन बनाए, तो वहीं वॉटसन ने भी 83 रन बनाकर टीम को जीत दिलाकर ही लौटे। तो दोस्तों, आपको बताते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की इस शानदार जीत के 5 बड़े कारण, जिसकी वजह से पंजाब इस मैच में कहीं आसपास भी नहीं भटक पाई। पहला, वॉटसन और डुप्लेसिस की रिकॉर्ड साझेदारी। दोस्तों, csk के सलामी बल्लेबाज शेन वॉटसन और फॉफ डुप्लेसिस ने किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ फॉर्म में नजर आए। वॉटसन ने 53 गेंदों में 3 छक्के और 11 चौकों के साथ नाबाद 83 रन की पारी खेली। तो वहीं डुप्लेसिस ने भी 53 गेंदों में 11 चौके और 1 छक्के के साथ नाबाद 87 रनों की पारी खेली। दोनों खिलाड़ियों के बीच 181 रन की साझेदारी हुई। वॉटसन और डुप्लेसिस के बीच यह साझेदारी चेन्नई की ओर से किसी भी विकेट की सबसे बड़ी साझेदारी है। इन दोनों ने माइकल हसी और मुरली विजय को पीछे छोड़ा, जिन्होंने 2011 में 159 रन जोड़े थे। इन दोनों की साझेदारी के दम पर चेन्नई को 10 विकेट से बड़ी जीत हासिल हुई। दूसरा, शार्दुल ठाकुर ने चटकाए 2 अहम विकेट। चेन्नई सुपर किंग्स की ओर से शार्दुल ठाकुर सबसे सफल गेंदबाज रहे, जिन्होंने 39 रन देकर 2 विकेट चटकाए। 152 के स्कोर पर पंजाब के सिर्फ 2 विकेट गिरे थे। क्रीज पर केएल राहुल और निकोलस पूरन थे। दोनों शानदार खेल रहे थे। इन दोनों की फॉर्म को देखकर लग रहा था कि पंजाब का स्कोर 200 तक पहुंचेगा, लेकिन 18वां ओवर करने आए शार्दुल ठाकुर ने लगातार 2 गेंदों में राहुल और पूरन को पवेलियन की राह दिखाई। पूरन शार्दुल की गेंद को बाहर मारने की कोशिश में बाउंड्री पर जडेजा के हाथों लपके गए। फिर शार्दुल ने अगली गेंद पर राहुल को भी विकेट कीपर महेंद्र सिंह धोनी के हाथों कैच करा के पंजाब की टीम को दोहरा झटका दिया। ये 2 विकेट गिरते ही पंजाब की रन गति कम हो गई और टीम 179 रन का ही स्कोर बना पाई। तीसरा कारण, अंतिम 5 ओवर में किंग्स इलेवन पंजाब जोड़ पाई सिर्फ 48 रन। दोस्तों, 15 ओवर के खत्म होने तक पंजाब का स्कोर 2 विकेट के नुकसान पर 130 रन था, लेकिन इसके बाद 5 ओवर में टीम केवल 48 रन ही जोड़ पाई। इसके साथ अंतिम 5 ओवर में टीम ने 2 विकेट भी गंवाए। डेथ ओवर की बॉलिंग में चेन्नई सुपर किंग्स का टूर्नामेंट में यह बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है। डेथ ओवरों में कम रन बनाने का किंग्स इलेवन पंजाब को काफी नुकसान उठाना पड़ा, जिसकी वजह से टीम csk के सामने और बड़ा स्कोर नहीं रख पाई। पंजाब की टीम अंतिम 3 ओवर में 26 रन ही जोड़ सकी। चौथा कारण, किंग्स इलेवन पंजाब की गेंदबाजी रही बेहद खराब। दोस्तों, किंग्स इलेवन पंजाब ने स्कोर बोर्ड पर 179 रन टांगे थे। यह छोटा स्कोर नहीं था, लेकिन पंजाब की बेहद खराब गेंदबाजी की वजह से टीम को हार का मुंह देखना पड़ा।
टीम की खराब गेंदबाजी का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पंजाब csk का एक भी विकेट नहीं चटका पाई। डुप्लेसिस ने क्रिस जॉर्डन के पारी के छठे ओवर में 4 चौके मारे, जिससे चेन्नई ने पावर प्ले में 60 रन जोड़े, जो मौजूद टूर्नामेंट में उसका अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। जॉर्डन ने 3 ओवर में 42 रन दिए, वहीं हरप्रीत बरार ने 41 रन दिए, जिसकी वजह से पंजाब को एक शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। वैसे दोस्तों, आप हमें लाइक और कमेंट करके बताएं किसकी गलती से पंजाब को हार का सामना करना पड़ा।